पबाद जिले की सिवनी मालवा में मिलावड से मुक्ती अभियान के तहट सहर में लगातार एक्सपाईरी सामान बेच रहे दुकानदारों पर SDM अक्षिल राठोर ने सासन के निर्देश के बाद दुकानों पर जाकर एक्सपाईरी सामान की जांच की जहां एक्सपाईरी निकलीग सामान जबत कर कारवाई की गए कारवाई से नाराज व्यापारी एकत्रिक होकर SDM से मिलने साम साथ बजे पहसील कार्याले पहुचे SDM ने कहा जो व्यापारी एक्सपाईरी सामान बेच रहा है उस पर कारवाई होगी सासन के निर्देश है कारवाई में बड़ी संख्या में एक्सपाईरी सामान दुकानों एवं गोदामू में पाया गया कारवाई से पूरे सहर में हरकम्प मच गया प्रशासन की कारवाई से नाराज ब्यापारी एक जिप होकर तहसील कारयाले पहुचे ब्यापारियों ने कहा कि एक्सपारी सामान था लेकिन हम ग्रहकों को नहीं दे रहे थे उक्तमाल कमपनी को बापस चला जाता प्रशासन ने कहा कि दुकान पर अगर एक्सपायरी सामन मिला तो कारवाई की जाएगी सासन का अणुदे से अहसील कार्याले में व्यापारियों की घंटों चर्चा करते रहे व्यापारियों द्वारा प्रिशाषन पर दवाब बनाया जा रहा था ताकि इस तरह की कारवाई नहीं की जाए परंतु SDM अखिल राठोर ने दोटू कहा कि ये कारवाई पूरे प्रदेश में की जा रही है किसी को वेवज़ा परिशान नहीं किया जा रहा है सासन के निर्देश यूद की एकसपायरी सामान को जब्त कर नश्ट किया जाना है जिसके बाद व्यापारियों ने ग्यापन सोब प्रिशाषन को बाजार बंद करने की चेतामनी भी दी रिपोर्टर केके यदवन सी शिवनिमालवा खाने का तेल और अन खात समगरिश हमारे द्वारा जब्त करकर स्प्रेंटिंग राउंड में नश्ट किया गया है जिसकी जानकारी साशन को भेजी गई है और उसी के लिए जो उनका कंसन था कि उस कारवाई में उनका नुक्सान हुआ है तो उस बाबत बोलो कि हाँ पर आ स्वार्थ के लिए नहीं की जाएगी पर जो कारवाई बेधानिक है जो मट्रेल एक्सपायर्ड हो चुका है और आपके यहां रखा हुआ है उस पर कारवाई और जो सेंब्लिंग के शाशन के निर्देश है उन पर कारवाई की जाएजी